हेलो गाइस, नमस्ते, कोनिचिवा, welcome to my channel. आप देख रहे हैं japanese with Vishal and अभी फोर मिनट्स के अंदर अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि JLPT N3 की आपकी स्ट्रेटजी कैसी होनी चाहिए। हो सकता है कि आपकी स्ट्रेटजी मुझसे भी बेटर हो, तो आप अपनी स्ट्रेटजी को फॉलो करना। अगर आपको लगता है कि इस वीडियो में मैं जो बता रहा हूं वो ज़्यादा बेटर है तो आप इसको फॉलो करना, ज़रूर फॉलो करना, क्योंकि मैं अपने स्टूडेंट्स को भी यही सलाह देता हूं कि इस तरीके से आप फॉलो करना। Okay, so the first thing is कि आपका, मैं अज्यूम करता हूं कि आपने 25 चैप्टर्स कंप्लीट करें हैं, एटलीस्ट 22, 23 चैप्टर करें, लास्ट वाले 2-3 नहीं भी करें तो भी ठीक है, क्योंकि मैंने भी अपने स्टूडेंट्स को इतने टाइम नहीं था तो दो चैप्टर जो लास्ट वाले नहीं करवा पाया था, करवा ज़रूर दूंगा, बट अभी वो जितना हमने 95% पढ़ा है उस पर ज़्यादा फोकस होना चाहिए। जो हमने पढ़ा है क्या वो हमें आता है कि नहीं आता है। अगर वो नहीं आता है तो सबसे पहले उसको इम्प्रूव करना पड़ेगा, क्योंकि अभी एग्जाम आ रहा है, वन मंथ ही है हमारे पास, थर्टी डेज का प्लान है। ओके, सो मैं एज्यूम करता हूं कि आपने 23, 25 चैप्टर्स कर लिए हैं, आपको वोकेबुलरी आती है, आपको ग्रामर भी आती है, समझ आता है, आपको कांजी अगर अलग से आपने कुछ 100 एंड 150 के आसपास करी हुई है तो बेस्ट। एंड उसके बाद आपकी लिसनिंग, आपने कुछ सुना है, आप एनीमे देखते हो, आप ड्रामा देखते हो, बस इनफ, या फिर आपने मिन्ना नो निहोंगो की लिसनिंग कर रखी है। Okay, so the thing is कि आपने अभी यहाँ पे देखो चैप्टर नंबर 20 यहाँ पे शो हो रहा है आपको, ठीक है। अब इस चैप्टर में आप देखोगे कि जो नीचे जाऊंगा मैं तो हमारा जो रेंशु बी आता है, ये वाला रेंशु बी, I hope कि ये आपने कर लिया होगा, सभी का कंप्लीट होगा। उसके बाद ठीक है रेंशु सी आता है एंड फिर मोंदाई सेक्शन आता है। मोंदाई सेक्शन, इस मोंदाई सेक्शन में इंपॉर्टेंट है, आपने रेंशु करा है, आपने मोंदाई सेक्शन अगर कर लिया है बेस्ट थिंग है आपके लिए, ठीक है। अगर आपने नहीं किया है तब भी आपके पास टाइम है करने का। ओके, सो मेरी स्ट्रेटजी क्या होती, अगर मैंने ये नहीं किया है तो मैं पहले 15 डेज, फिर 10 डेज एंड फिर 5 डेज ऐसे ही डिवाइड करता मंथ को, या फिर 10 10 10 में डिवाइड कर लो। जि, जिसका जो भी चैप्टर रहता है पहले वो कर लो। JLPT N5 का जितने भी चैप्टर रहते हैं पहले वो कर लो। एंड मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि आपने जो ये मोंदाई वाला सेक्शन है इसको करना स्टार्ट कर दो, ग्रामर पढ़ो, वोकेबुलरी पढ़ो, इसको करना स्टार्ट कर दो, फिर चेक करो कि मैंने सही किया है या फिर गलत किया है। ओके, सो इस तरीके से आपको करना है फॉलो। एंड जब आप पहले 10 दिन में इतना कर लोगे, प्लस आप वोकेबुलरी का भी उस दिन एक एक घंटा आप हर चीज़ को देना, एक घंटा वोकेबुलरी, एक घंटा कांजी को, एक ग्रामर को करने के लिए, एंड एक घंटा आप लिसनिंग को। 4 आवर्स तो दिन में चाहिए ही चाहिए, क्योंकि आपका एग्जाम आ रहा है, कोई मजाक नहीं है अभी, ठीक है। अभी आपको सीरियस होना ही पड़ेगा।
लिसनिंग के लिए मैं तो यही बोलूँगा कि आप जस्ट कोई ड्रामा देखो, कोई एनिमे देखो, कुछ यूट्यूबर पकड़ लो जे जापानीज वाले, बस सुनते रहो सुनते रहो सुनते रहो, समझना नहीं है, सुनना ही है बस, ठीक है। एंड जो अभी आप टेन डेज में या फिर फिफ्टीन डेज में ये सारा अगर कर लेते हो, सारा सिलेबस हो जाता है, तो उसके बाद स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ बताने वाला हूँ। यह जहाँ से ये चैप्टर स्टार्ट हो रहा था ट्वेंटी से, यहाँ से स्टार्ट कर दो। ये बुन के ही है, ये पहले एक दो तीन चार ये पढ़ो, कंप्लीट पढ़ो। ये रेबुन आ जाता है, इसके ये सारे एग्जाम्पल्स पढ़ डालो, ये आठ तक है, सारे पढ़ लेने, एक एक वर्ड पढ़ना है। खाइवा रीड कर लो सारा का सारा, सारा का सारा रीड करना है जस्ट। एंड उसके बाद रेंचू ए आता है, रेंचू ए रीड कर लो सारा कंप्लीट। रेंचू बी आता है, रीड कर लो सारा। रेंचू सी आता है, सारा कंप्लीट करो। मोंदाई आती है, सारी रीड करो। एक चैप्टर कर लिया हमने, ट्वेंटी, ट्वेंटी चैप्टर के हमने सारे एस्पेक्ट कवर कर लिए। अब आपको लग रहा होगा यार ये तो इतना ज़्यादा है। मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि आप अभी दिमाग नहीं लगाओगे, दिमाग लगाने का काम आपने कर लिया जब आपने होमवर्क किया था। अब होमवर्क में आपने समझ लिया है, आपको अंडरस्टैंडिंग है, आपको याद भी है, जस्ट अभी रीडिंग प्रैक्टिस करनी है कि मैं इसको किस तरीके से जल्दी जल्दी कवर करूं। एक मिनट में अगर आपको एक क्वेश्चन करना है तो कम से कम दस सेकंड में आप उस क्वेश्चन को पढ़ो, दस सेकंड में सोचो, फिर दस सेकंड में उसका आंसर ढूंढो। ऐसा कर सकते हो, ईजिएस्ट रहेगा। या फिर आप अगर नहीं पढ़ना चाहते फास्ट तो आप क्या करोगे, सिक्सटी सेकंड में से अगर फोर्टी सेकंड आप क्वेश्चन ही पढ़ रहे हो तो ट्वेंटी सेकंड में आप कैसे कर पाओगे क्वेश्चन। ट्वेंटी सेकंड जो है वो आपके लिए बहुत कम हो जाएंगे और बाकी के क्वेश्चंस आप अटैम्प्ट नहीं कर पाओगे। तो इंपॉर्टेंट यही है कि आपकी रीडिंग हैबिट, ये जो मैं आपको टेक्निक बता रहा हूँ ये मैंने यूज़ की थी एन फोर में। एन फोर में मेरे मार्क्स आए थे one forty four out of one eighty. आप देख सकते होंगे कि इतने ज़्यादा अगर इंप्रूवमेंट आपको करनी है तो ये टेक्निक मेरे लिए तो बहुत काम की थी। इवन अभी मेरा एन टू का एग्ज़ाम आएगा, पढ़ाई मुझसे बिल्कुल नहीं हो रही है, बट मैंने ऑलरेडी पढ़ रखा है, जस्ट मुझे इस तरीके की एक रिवीजन चाहिए, सिर्फ एक, मेरा काम हो जाएगा। ये मेरा एक फिनिशिंग मूव है, अगर आप इसको फॉलो करते हो तो डेफिनेटली कोई आपको रोक नहीं पाएगा पास होने के लिए, ठीक है। सो ऐसे करके आप सारे के सारे चैप्टर्स करोगे वन टू ट्वेंटी फाइव, सारे के सारे चैप्टर्स, ठीक है। सो जैसे मैंने बताया फिफ्टीन, टेन एंड फाइव में डिवाइड कर लो, या फिर अगर आपकी बहुत ही अच्छी रिवीजन हो चुकी है टेन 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 डेज में डिवाइड कर लो। पहले टेन डेज में सारे के सारे एस्पेक्ट्स को कवर कर लिया, वोकैबुलरी, कांजी, ग्रामर, ये दो कई रीडिंग। फिर दूसरे दस दिन में आपको सिर्फ एक चैप्टर रीड करना है, दिमाग नहीं लगाना, जस्ट रीड करते रहो, करते रहो, करते रहो, करते रहो। जो वर्ड समझ नहीं आ रहा वो एक साइड पे लिख देना, एंड जो लास्ट वाले टेन डेज बचेंगे उसमें आपको वो वर्ड्स देखने हैं जो आपकी कमजोरी हैं। सो ये थी मेरी एक टेक्निक जिसको मैं फॉलो करता ही हूँ और मैं अपने स्टूडेंट्स को भी फॉलो करवाता हूँ। आई होप कि आपको इस वीडियो में कुछ अलग जानने को मिला होगा। अगर आपकी स्ट्रेटजी इससे ज़्यादा बेटर है तो आप अपनी वाली को फॉलो करना, क्योंकि अपने आप पे ट्रस्ट करो पहले तो, ठीक है। और अगर आपको इसके रिलेटेड कोई भी वीडियो चाहिए तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, मैं उसके ऊपर ज़रूर वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। नेक्स्ट वीडियो में मैं एन फोर की स्ट्रेटजी बताऊंगा। एन फोर में भी सेम ऐसा ही है, बट थोड़ा सा जो मैं उसको अलग टच दूंगा, कुछ अलग करने को बोलूँगा। एंड आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको इस तरीके का कंटेंट पसंद आता है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।